हेलो स्टूडेंट्स, आज चैप्टर थ्री की एक्सरसाइज 3.3 स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज 3.3 में जो है एलिमिनेशन मेथड है, तो उसकी डायरेक्ट जो उसका यूज़ है वो क्वेश्चन से ही देखते हैं। तो क्वेश्चन वन है solve the following pair of linear equation by elimination method and substitution method. तो इस क्वेश्चन में बोला है कि इन जो linear equation दी हुई है उनको एलिमिनेशन मेथड और सब्स्टिट्यूशन मेथड दोनों से सॉल्व करना है। तो हम जो है सिर्फ एलिमिनेशन मेथड से ही कर लेते हैं, सब्स्टिट्यूशन मेथड जो है वो तो हमने लास्ट एक्सरसाइज में किया ही है, तो सब्स्टिट्यूशन रहने देते हैं, या आप खुद से ट्राई कर लेना। Now elimination method, elimination method देखिए कैसे यूज़ करते हैं। फर्स्ट पार्ट दिया हुआ है इसका x plus y equal to five and two x minus three y equal to four. तो हम दोनों इक्वेशन के हमें क्या करना होता है, सबसे पहले x या y के जो कोफिशिएंट्स हैं उनको सेम करना होता है ताकि वो कट सके। तो यहाँ पे जैसे x का कोफिशिएंट सेकंड वाली इक्वेशन में टू एक्स है, फर्स्ट वाली में x है, तो अगर हम सेकंड इक्वेशन को तो सेम ऐसे के ऐसे रख लें two x minus three y equal to four, और जो फर्स्ट इक्वेशन है उसे हम टू से मल्टीप्लाई करा दें, तो फर्स्ट इक्वेशन टू से मल्टीप्लाई करके आज हो जाएगी two x plus two y equal to two five चार टेन, ठीक है। और जो सेकंड इक्वेशन है वो सेम टू सेम है। तो इस तरह से हमें क्या करना होता है, पहले x या y किसी के भी कोफिशिएंट सेम कराने होते हैं। अब हमने x के कोफिशिएंट यहाँ सेम करा दिए हैं, तो अगर दोनों के पास सेम साइन है तो हमें फर्स्ट किसी भी एक इक्वेशन में से दूसरे इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करना है, और अगर डिफरेंट साइन है तो उन्हें ऐड करना है, ठीक है। जैसे कि इनमें फ़िलहाल सेम साइन है तो हम इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करा देते हैं। अब अगर मान लीजिए हमें ये जो सेकंड इक्वेशन पहले लिखी हुई है और फर्स्ट बाद में, सेकंड में से फर्स्ट वाली का दुगना जो है सब्ट्रैक्ट करना है, तो हम फर्स्ट वाली जो इक्वेशन है उसके साइन चेंज करा देते हैं ताकि सब्ट्रैक्ट हो सके ये। तो सेकंड इक्वेशन में ऐसे ये टू एक्स माइनस का हो जाएगा, टू वाई माइनस का हो जाएगा और टेन भी माइनस का हो जाएगा। तो टू एक्स में से माइनस टू एक्स ये कट जाएगा और माइनस का थ्री वाई और माइनस का टू वाई ये हो जाएगा माइनस का फाइव वाई इक्वल टू माइनस का टेन और प्लस का फोर ये हो जाएगा माइनस का सिक्स। दोनों तरफ माइनस है, माइनस से माइनस कट कर देते हैं, वाई की वैल्यू आ गई सिक्स अपॉन फाइव, ठीक है। अब आप एक वेरिएबल की वैल्यू निकाल के उसके बाद उसे किसी भी इक्वेशन में पुट करके निकाल सकते हैं। जैसे कि y की वैल्यू हम यहाँ जो डायरेक्ट फर्स्ट इक्वेशन दी हुई थी उसमें पुट कर देते हैं, तो हो जाएगा x plus six by five equal to five और सिक्स बाई फाइव को उधर भेज देते हैं, ये हो जाएगा x equal to five minus six by five. इसका एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम आ जाएगा फाइव, फाइव फाइव जाए ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्स, ये आ जाएगा नाइनटीन बाई फाइव। तो x की वैल्यू आ रही है नाइनटीन बाई फाइव और y की वैल्यू आ रही है सिक्स बाई फाइव, ठीक है। तो हम यहाँ जिस को भी, जिसका भी वेरिएबल का कोएफिशिएंट सेम करना चाहें उसका कर सकते हैं। जैसे कि हमने फर्स्ट इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई किया तो x का वेरिएबल सेम हो गया। अगर हम फर्स्ट इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई कर देते तो ये y जो है ये थ्री टाइम्स हो जाता, तो ये थ्री वाई के सेम आ जाता, ठीक है। और यहाँ अपोजिट साइन होता तो उस केस में हम इन दोनों को ऐड कर देते तो ये डायरेक्टली थ्री वाई से माइनस थ्री वाई कट जाता, ठीक है। Now second part given है three x plus four y equal to ten and दूसरी इक्वेशन है two x minus two y equal to two. तो अब हम फर्स्ट इक्वेशन को यहाँ सेम ले लेते हैं as it is three x plus four y equal to ten. और दूसरी इक्वेशन में देखिए, दूसरी इक्वेशन में ये जैसे माइनस का टू वाई है सेकंड वेरिएबल, इसको अगर फोर वाई में कन्वर्ट करना चाहें, मतलब सेकंड इक्वेशन को हम डायरेक्ट टू से मल्टीप्लाई कर दे तो यहाँ आ जाएगा। जबकि हमें अगर फर्स्ट वेरिएबल जो है एक्स, उसके टू और थ्री को सेम करना हो तो हमें दोनों इक्वेशंस को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। पहली ये जो इक्वेशन है three x plus four y, <clears throat> इसको हमें टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और जो सेकंड इक्वेशन है उसको थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये टफ हो जाएगा, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। इससे अच्छा है हम सेकंड इक्वेशन को जो है डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देते हैं टू से, ठीक है। तो फर्स्ट इक्वेशन हमने सेम ले ली है, सेकंड इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो वो हो जाएगा two into two four x minus two into two four y equal to two into two four. तो ये सेकंड इक्वेशन मल्टीप्लाई हो गई। अब जैसे कि आपको फर्स्ट क्वेश्चन में बताया था कि जब ये वेरिएबल जो है अलग अलग साइन के हों, जैसे यहाँ पे एक प्लस एक माइनस है, तो उस केस में हम इनको डायरेक्ट ऐड कर देते हैं। तो जैसे यहाँ पे इनको डायरेक्ट ऐड करेंगे तो प्लस का फोर वाई माइनस का फोर वाई डायरेक्ट कट जाएगा, थ्री एक्स और फोर एक्स ये हो जाएगा seven x equal to ten plus four fourteen. अब सेवन उधर भेजते हैं, x equal to fourteen divide by seven ये आ जाएगा टू, एक्स की वैल्यू आ गई टू। अब ये जो एक्स की वैल्यू है इसे किसी भी इक्वेशन में पुट करा सकते हैं। तो जैसे हम पुट करा देते हैं फर्स्ट इक्वेशन में, तो ये हो जाएगा थ्री इंटू एक्स की value two plus four into y equal to ten. तो थ्री टू जाए हो गया six plus four y equal to ten, six उधर जाएगा, four y equal to ten minus six, ये आ गया फोर, और जो फोर वाई के साथ फोर था उसे डिवाइड में भेज देंगे, फोर बाई फोर ये कट जाएगा, वन आ जाएगा, वाई की वैल्यू आ गई वन। ये हो गया हमारा second part. Now third part given है three x minus five y minus four equal to zero and nine x equal to two y plus seven. तो जैसे फर्स्ट जो इक्वेशन है उसमें सारी जो टर्म्स हैं वो एक ही साइड हैं, three x minus four y और ये माइनस का फोर है, इसको इक्वल टू से उधर भेज देते हैं, नॉर्मल स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख देते हैं इक्वल टू फोर। और सिमिलरली जो सेकंड इक्वेशन है वो हो गई है नाइन एक्स और ये टू वाई इधर ले आते हैं, माइनस का two y equal to seven, दोनों स्टैंडर्ड फॉर्म में हो गई है। अब हम देखिए यहाँ पे इजीली जो है वो x के वेरिएबल को सेम किया जा सकता है। वो कैसे कर सकते हैं, फर्स्ट इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करके। तो यहाँ पे ये सेकंड इक्वेशन हम एज it is ले लेते हैं और जो फर्स्ट इक्वेशन है उसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये हो जाएगा थ्री थ्री जा nine x minus three five जा fifteen y equal to three four जा ट्वेल्व। और अब यहाँ पर भी दोनों की जो साइन है नाइन एक्स और नाइन एक्स का वो सेम है, पॉजिटिव है, तो हमने सेकंड इक्वेशन के साइन चेंज कराने पड़ेंगे। तो ये सेकंड इक्वेशन हो जाएगी माइनस का नाइन और ये प्लस का फिफ्टीन और माइनस का ट्वेल्व। वैसे हम चाहें तो जरूरी नहीं है कि सेकंड इक्वेशन के ही हमें चेंज कराने हैं, हम फर्स्ट को भी चेंज करा सकते हैं, किसी भी इक्वेशन को किसी में से भी सब्ट्रैक्ट करा सकते हैं। जिसके साइन चेंज करेंगे वो वाली इक्वेशन दूसरी वाली में से सब्ट्रैक्ट होगी। तो यहाँ पे nine x minus nine x ये कट गया और माइनस का टू और प्लस का फिफ्टीन ये आ गया प्लस का थर्टीन वाई इक्वल टू, दूसरी साइड है माइनस का ट्वेल्व और प्लस का सेवन, तो ये आ जाएगा माइनस का फाइव। तो y की वैल्यू आ गई माइनस फाइव और ये थर्टीन डिवाइड में चला जाएगा माइनस फाइव बाई थर्टीन, ये हो गई y की वैल्यू। अब इस y की वैल्यू को ये यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन में पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा three x minus five into में minus five by thirteen equal to four. ये हो जाएगा minus minus plus five five जा twenty five by thirteen equal to four. अब ये दूसरी साइड भेजते हैं, three x equal to four minus twenty five by thirteen. Now इनका एलसीएम लेते हैं, तो ये हो जाएगा थर्टीन, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू माइनस ट्वेंटी फाइव, ये three x as it is. Now fifty two में से ट्वेंटी फाइव जाएंगे, ये बचेगा ट्वेंटी सेवन अपॉन थर्टीन। अब वो थ्री दूसरी साइड भेजते हैं तो एक्स हो जाएगा ट्वेंटी सेवन अपॉन थ्री, ये थर्टीन के साथ आ जाएगा। थ्री से ट्वेंटी सेवन को कट करेंगे नाइन, तो ये एक्स की वैल्यू हो जाएगी नाइन बाय थर्टीन। ये हमारी एक्स की वैल्यू आ गई और ये वाई की वैल्यू थी माइनस फाइव बाई थर्टीन। ये हो गया part solve. Now fourth part जो है वो थोड़ा फ्रैक्शन में है, तो पहले तो जो है इसको फ्रैक्शन से नॉर्मल में कन्वर्ट करने के लिए एलसीएम ले लेते हैं, या फिर हम जो है ऐसे भी कर सकते हैं, जो भी यहाँ डिनोमिनेटर में है जैसे टू और थ्री और दूसरी इक्वेशन में थ्री है, तो इनका एलसीएम जो है सिक्स बनता है, तो हम इस इक्वेशन को सिक्स से मल्टीप्लाई कर सकते हैं फर्स्ट वाली को, ठीक है। तो फर्स्ट वाली इक्वेशन को अगर हम सिक्स से मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा six x by two plus six into two twelve y by three equal to six one जा सिक्स। अब यहाँ कट कर लेते हैं, टू ये थ्री जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व तो ये इक्वेशन हो गई three x plus four y equal to minus six. और दूसरी जो इक्वेशन है उसमें सिर्फ डिनोमिनेटर में थ्री है तो इसको सिर्फ थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये फर्स्ट वाली एक्स की वैल्यू हो जाएगी थ्री एक्स माइनस इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, वाई बाई में थ्री है, ये थ्री से थ्री कट जाएगा, इक्वल टू थ्री थ्री जा नाइन। तो ये सिंपल इक्वेशन बन गई। सेकंड इक्वेशन यहाँ लिख लेते हैं, three x minus y equal to nine. ये हमारी हो गई फर्स्ट इक्वेशन, ये है second equation. Now first equation second equation में यहाँ पे किसी से कुछ मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है अब एक्स्ट्रा, क्योंकि जो एक्स का कोएफिशिएंट है वो सेम है। तो हम फर्स्ट इक्वेशन में से सेकंड इक्वेशन सब्ट्रैक्ट करा देते हैं, थ्री एक्स डायरेक्ट कट जाएगा। सेकंड इक्वेशन को माइनस साइन से मल्टीप्लाई कराते हैं, फर्स्ट टर्म माइनस की, सेकंड प्लस, थर्ड माइनस की। थ्री एक्स से थ्री एक्स कट गया। Now four y plus y ये हो जाएगा five y equal to nine and six, ये हो जाएगा माइनस का फिफ्टीन। तो now y हो जाएगा minus fifteen by five, cut करेंगे फाइव थ्री या फिफ्टीन, तो यहाँ से y की वैल्यू आ गई हमारी माइनस थ्री। अभी जो y की वैल्यू है इसे किसी भी इक्वेशन में पुट कर देते हैं, जैसे कि ये सेकंड इक्वेशन में पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस वाई की वैल्यू है माइनस का थ्री इक्वल टू नाइन। हम ये विदाउट साइन चेंज किए जो है three x minus y equal to nine उसमें पुट कर रहे हैं, तो थ्री एक्स माइनस ये माइनस माइनस प्लस का थ्री हो जाएगा इक्वल टू नाइन। अब थ्री को उधर भेजते हैं, three x equal to nine minus three ये आ जाएगा सिक्स, और अब थ्री से डिवाइड करेंगे, x equal to six upon three, three two जा सिक्स, तो एक्स की वैल्यू आ गई है टू। ये एक्स और वाई दोनों की वैल्यू आ गई है। ये क्वेश्चन नंबर वन के चारों पार्ट फिनिश हो गए हैं। अब करेंगे question number two. Now question number two है, form the pair of linear equation in the following problem and find their solution if they exist by elimination method. तो हमें जो भी इक्वेशन अब दी हुई है उनकी जो भी प्रॉब्लम्स दी हुई है उनकी इक्वेशन बनानी है, उसके बाद जो है उनके सॉल्यूशन फाइंड करने अगर वो एग्जिस्ट करते हैं। मतलब अगर मान लीजिए दो लाइनें इनफाइनाइट मैंने सॉल्यूशन बना रही है, नो सॉल्यूशन बना रही है, तो फाइंड नहीं करने, अदरवाइज फाइंड करने बाय एलिमिनेशन मेथड। तो फर्स्ट पार्ट दिया हुआ है, if we add one to the numerator and subtract one from the denominator. ये सेम वही फ्रैक्शन वाला टाइप का क्वेश्चन है जो हमने लास्ट एक्सरसाइज में भी किया था, तो इसमें भी वही फाइंड करनी है, what is the fraction. तो यहाँ पे हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को एक्स और वाई मान लेते हैं पहले, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। तो let numerator is x and denominator is y. तो इन्होंने बोला क्वेश्चन में if we add one to the numerator and subtract one from the denominator, तो फ्रैक्शन जो है वो क्या है, एक्स अपॉन वाई की फॉर्म में होती है। इन्होंने कहा वन न्यूमरेटर में ऐड करना है तो एक्स में हम वन ऐड कर देते हैं और डिनोमिनेटर में वन सब्ट्रैक्ट करना है तो उसमें से हम वन सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। आगे बोल रहे हैं then the fraction reduce to one, तो ये जो फ्रैक्शन है ये वन में कन्वर्ट हो जाएगी, मतलब it is equal to one हो जाएगा। उसके बाद आगे बोला इन्होंने it become one by two, one by two हो जाएगी if we only add one to the denominator, मतलब हम फ्रैक्शन में जो हम फ्रैक्शन एक्स बाई वाई है उसमें न्यूमरेटर में कुछ भी ना करें, सिर्फ डिनोमिनेटर में वन ऐड कर दें तो जो ये फ्रैक्शन है ये हो जाएगी वन अपॉन टू। तो यहाँ पे हमें पहले एक्स और वाई फाइंड करने पड़ेंगे, उसके बाद फ्रैक्शन भी मिल जाएगी। तो पहले इन दोनों इक्वेशंस को थोड़ा सिंप्लीफाई कराते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई करके। तो ये फर्स्ट वाली इक्वेशन में x plus one as it is और वाई माइनस वन उधर वाई वन से मल्टीप्लाई होगा, ये हो जाएगा वाई माइनस वन। वाई इधर ले आते हैं, एक्स माइनस वाई और वन उधर ले जाते हैं, माइनस वन माइनस वन, तो ये जाएगा x minus y equal to minus two. ये हो गई first equation simplified standard form में। अब दूसरी साइड करते हैं, <clears throat> टू को इधर लाते हैं, ये हो जाएगा two x equal to one को वाई प्लस वन से मल्टीप्लाई कराएंगे, वाई प्लस वन। अब वाई इधर ले आते हैं, ये हो जाएगा two x minus y equal to one. ये हो गई हमारी सेकेंड इक्वेशन। तो इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए अगर हमें x eliminate करना है तो फर्स्ट इक्वेशन में जो x है उसको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि टू एक्स के इक्वल आ जाए। अदरवाइज यहाँ पे देखिए माइनस का y और दोनों में माइनस का y है तो ये y direct eliminate हो सकता है, ठीक है, तो y से एलिमिनेट करा लेते हैं। तो इक्वेशन है हमारी ये x minus y equal to minus two है, दूसरी है two x minus y equal to one. तो हम फर्स्ट इक्वेशन में से सेकंड को सब्ट्रैक्ट करा देते हैं, तो ये माइनस का साइन आ जाएगा, यहाँ प्लस का, यहाँ माइनस का, तो माइनस का y और प्लस का y cut गया, x में से माइनस का टू एक्स जाएगा तो माइनस का x बचेगा, इक्वल टू माइनस टू और माइनस वन ये हो जाएगा माइनस का थ्री, तो यहाँ माइनस से माइनस कट जाएगा, x की वैल्यू आ रही है थ्री, मतलब न्यूमरेटर आ रहा है हमारा थ्री। नाउ इस x की वैल्यू को यहाँ इस इक्वेशन में पुट करा लेते हैं, तो ये हो जाएगा टू इंटू एक्स की वैल्यू है three minus y equal to one, two three जा सिक्स, ये दूसरी साइड भेजेंगे तो minus y equal to one minus six आ जाएगा, minus y equal to one minus six होता है माइनस का फाइव, माइनस से माइनस कट, वाई की वैल्यू आ गई फाइव, डिनोमिनेटर आ गया हमारा फाइव। नाउ जो फ्रैक्शन होगी, देयरफॉर जो फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन हमने मानी थी एक्स अपॉन वाई, तो एक्स की वैल्यू आ रही है थ्री और वाई आ रहा है फाइव, तो आंसर हो गया थ्री बाई फाइव।
Now second part है five year ago Noori was thrice old as Sonu. तो ये एज वाला क्वेश्चन टाइप है। तो यहाँ पर देखिए लास्ट में क्या पूछा हुआ है how old are Noori and Sonu. तो हम पहले लेट कर लेते हैं नूरी और सोनू की एज को। तो let age of Noori is x and age of Sonu y. अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो क्वेश्चन में पहले बोला five year ago Noori was thrice old as Sonu. तो देखिए अभी ये जो हमने एक्स और वाई मानी है ये नूरी की और सोनू की प्रेजेंट एज मानी है, ठीक है। तो पाँच साल पहले दोनों जो है पाँच साल छोटी होंगी, तो एक्स जो नूरी है वो भी फाइव सब्ट्रैक्ट हो जाएगी उसकी एज और वाई में से भी फाइव सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। और इन्होंने कहा कि जो नूरी है was thrice old as Sonu होगी, तो जो मतलब नूरी की एज है एक्स माइनस फाइव वो सोनू की एज वाई माइनस फाइव का थ्री टाइम्स होगा, ठीक। और फिर उन्होंने दूसरी स्टेटमेंट में क्या बोला है कि टेन ईयर लेटर, दस साल बाद Noori will be twice as old as Sonu. तो अगर दस साल बाद की बात करें तो दोनों की एज जो है दस दस साल बढ़ जाएगी, एक हो जाएगी एक्स प्लस टेन टेन और दूसरी हो जाएगी वाई प्लस टेन। और नूरी जो है मतलब एक्स प्लस टेन वो वाई प्लस टेन यानी कि सोनू की एज का ट्वाइस हो जाएगा, तो यहाँ इसको जो है डबल कर देंगे, ठीक है। ये दो टाइप की सिचुएशन बन रही है। अब इन दोनों इक्वेशन को सिंप्लीफाई करके और सॉल्व करते हैं। तो ये हो जाएगा x minus five equal to three y minus three five जो फिफ्टीन, और एक्स थ्री वाई इधर ले आते हैं minus three y minus five को उधर भेज देते हैं माइनस फिफ्टीन प्लस फाइव, तो हो जाएगा x minus three y equal to minus ten. ये हो गई first equation. Now second equation solve करते हैं। ये हो जाएगा x plus ten equal to two y plus two ten जा ट्वेंटी, और x ये टू वाई इधर ले आते हैं माइनस का two y equal to ten उधर भेज देते हैं ट्वेंटी माइनस टेन, तो यह आ जाएगा x minus two y equal to twenty minus ten ten. हम इसे जो है टू वाई को इधर इसलिए लाने क्योंकि हमें एलिमिनेशन से सॉल्व करना है। अगर सब्सटीट्यूशन से सॉल्व करना होता तो टू वाई को उधर ही रख लेते, एक्स की जो वैल्यू आती उसे डायरेक्ट फर्स्ट इक्वेशन में पुट करा सकते थे, ठीक है। तो ये हमारी दो इक्वेशन हो गई है सिंप्लीफाइड होके। अब इन दोनों को सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट इक्वेशन ये जो है इसी के नीचे सेकंड इक्वेशन रखें x minus two y equal to ten, और इसे डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट करा दें ताकि x जो है डायरेक्ट कट जाएगा, x के कोएफिशिएंट सेम है। तो ये सेकंड इक्वेशन के साइन चेंज करेंगे माइनस प्लस माइनस, तो x से x subtract हो गया। Now minus का थ्री वाई और प्लस का टू वाई, ये बचा माइनस का y, और दूसरी साइड माइनस टेन और माइनस टेन हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी। Now minus से माइनस कट, तो y जो है उसकी वैल्यू आ गई ट्वेंटी।
और ये जो y है हमने सोनू की एज मानी थी, तो सोनू की एज आ गई ट्वेंटी ईयर। अब इसे इस सेकंड इक्वेशन में पुट कर देते हैं, x minus two into Y की value twenty equal to ten और टू इंटू ट्वेंटी होता है माइनस का forty equal to ten, forty को उधर भेज देते हैं, x equal to ten plus forty, x की वैल्यू आ जाएगी फिफ्टी। तो आप नेक्स्ट जो है स्टेटमेंट लिख सकते हैं कि therefore age of Noori is fifty years और age of Sonu is twenty year. ठीक, now next third part, इस पार्ट को थोड़ा सा ध्यान से समझिए। इसमें गिवन है the sum of the digits of a two digit number is nine. तो यहाँ पर देखिए आपको डिफरेंस जो है वो समझना है डिजिट्स में और नंबर में, तब आपको जो है क्वेश्चन आराम से समझ आएगा। जैसे कि मान लीजिए हम कोई एग्जांपल लें, हमने एग्जांपल ले लिया ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो ये ट्वेंटी सेवन क्या है, एक नंबर है, और यहाँ टू और सेवन क्या है, उसके डिजिट है। तो अगर हम ये कहें कि टू और सेवन इन दोनों डिजिट का जो सम है वो नाइन है, तो ये ठीक है। जैसे कि हमें फर्स्ट इक्वेशन में बोला हुआ है कि sum of the digits of two digit number is nine, तो दोनों यहाँ पे डिजिट की बात हो रही है, दोनों डिजिट का सम नाइन दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन बाद में जब nine times of the number बोला हुआ है तो नंबर यहाँ पे नाइन टाइम्स किसकी बात कर रहे हैं, नंबर ट्वेंटी सेवन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो कुछ बच्चे क्या करते हैं, जो x प्लस वाई चलो नाइन लिख दिया, ठीक है, अगर मान लीजिए हम वंस वाले डिजिट को जो है, सॉरी टेंस वाले डिजिट को x मान रहे हैं और वंस वाले को y मान रहे हैं, तो x प्लस वाई नाइन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर ट्वेंटी सेवन को आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे वो आपको ये समझना है। देखिए मान लीजिए आपने टू को x माना हुआ है, सेवन को जो है y माना हुआ है, तो आप यहाँ ट्वेंटी सेवन को रिप्रेजेंट करोगे two into ten plus seven से, ठीक है। Two into ten twenty plus में सेवन ट्वेंटी सेवन, जैसे आपने छोटी प्राइमरी क्लासेस में सीखा होगा कि जो ये टू है ये टेंथ डिजिट है, इसलिए इसको टेन से मल्टीप्लाई करना है, टू इंटू टेन, और ये सेवन है ये वंस डिजिट है, इसलिए इसको सेवन इंटू वन यानी कि वन से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो इस तरह से जो भी इस तरह का क्वेश्चन आएगा उसमें आपको टेंथ डिजिट को टेन से मल्टीप्लाई करना है और फर्स्ट डिजिट को वन डिजिट को वन से, और तब जो इन दोनों का सम होगा वो आपका नंबर फॉर्म करेगा। तो यहाँ पर हम, हमें तो नहीं पता टू और सेवन क्या है, ठीक है। तो जो एक्स वाई की फॉर्म में नंबर है उसे कैसे मानेंगे हम यहाँ पे, एक्स इंटू टेन मतलब टेन एक्स प्लस में वाई, ये होगा हमारा number, ten x plus Y number होगा, और डिजिट जो है वो डायरेक्ट एक्स और वाई आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो आप क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन में हम पहले लेट कर लेते हैं कि let ones डिजिट, अगर आपने वंस वाले डिजिट को x मानना है, y मानना है, कुछ भी मान सकते हो, लेकिन हमने जैसे अभी equation ten x plus y करके दिखाई थी तो उसमें वन डिजिट बाद वाला था, तो वैसा ही पैटर्न आप चाहते हैं तो y मान सकते हैं, ठीक है। और टेंस डिजिट उसको मान लेते हैं x। तो अब हमें फर्स्ट लाइन में बोला है the sum of the digit of a two digit number is nine. तो सिर्फ डिजिट्स का सम, मतलब x और y का जो सम है वो हमें नाइन गिवन है। ये हो गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। उसके बाद nine time of this number, तो नंबर अभी आपको बताया था कि जो टेंस पोजीशन पे है उसको टेन से मल्टीप्लाई करेंगे टेन एक्स, और वंस पोजीशन वाले को वन से ही, मतलब वाई रहेगा। ये है हमारा नंबर। तो इन्होंने क्या बोला, nine time of this number, तो नाइन टाइम हम इस नंबर का करेंगे टेन एक्स प्लस वाई का। उसके आगे है is twice the number obtained by reversing the order. यहाँ पे ऑर्डर रिवर्स करने की बात हो रही है, मतलब जैसे पहले हमने x जो है टेंस के डिजिट को माना हुआ था, y वंस के डिजिट को, तो रिवर्स कर देना ऑर्डर। अब y जो है टेंस के ऑर्डर को मानना है और x जो है वो वंस वाली डिजिट को मानना है। तो अब अगर y पहले वो टेंस पे होगा और x इस पे होगा, तो इसको कैसे लिखेंगे, टेन वाई प्लस एक्स, ठीक। तो इन्होंने क्या कहा, nine time of this number is twice, ये जो नाइन टाइम फर्स्ट वाले नंबर का मल्टीपल लिखा है ये इक्वल है twice, two times of the number obtain by reversing the order. जो हमने अभी रिवर्स किया ऑर्डर, वाई पहले और एक्स बाद में लिया, तो उससे एक नंबर बन गया टेन वाई प्लस एक्स, तो उसके टू टाइम्स जो है नाइन टाइम नॉर्मल नंबर का है, ठीक है। Now find the number, तो अब हमें एक्स और वाई फाइंड करने, एक्स और वाई डिजिट्स आ जाएंगे, उसके बाद उससे नंबर फॉर्म कर देंगे। तो ये हमारी दूसरी इक्वेशन है, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। Nine into ten ninety x plus nine y equal to two ten twenty y plus two x. तो ये टू एक्स को इधर ले आते हैं, ninety minus ninety x minus two x equal to twenty y minus nine y. Y हमने एक तरफ ले लिया, एक्स एक तरफ, तो नाइन्टी एक्स में से टू एक्स जाएगा, ये हो जाएगा एटी एट एक्स। उधर ट्वेंटी वाई में से नाइन जाएगा इलेवन वाई, और इलेवन से अगर हम दोनों को डिवाइड कर दें तो ये हो जाएगा एट एक्स इक्वल टू वाई, ठीक है। तो ये हमारी सिंपल इक्वेशन आ रही है। अब हम अगर हमें ये सब्सटीट्यूशन से सॉल्व करना होता तो सीधा ये जो y की वैल्यू है ये फर्स्ट इक्वेशन में x plus y equal to nine में पुट करा देते, लेकिन हमें करना है यहाँ पे ये एलिमिनेशन से। तो इक्वेशन लिख लेते हैं। फर्स्ट इक्वेशन है x plus y equal to nine, और सेकंड इस वाले इक्वेशन को ऐसे इक्वल टू से इधर ले आते हैं y, तो eight x minus y equal to में कुछ नहीं बचा तो जीरो लिख लेंगे, ठीक है। ये हो गई हमारी फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन।
तो अब यहाँ पे y जो है, y का आप कोफिशिएंट देख सकते हो, दोनों में वन ही है, तो इन्हें डायरेक्ट जो है ऐड कर सकते हैं ताकि प्लस वाई से माइनस वाई कट जाएगा। एट एक्स और एक्स ये हो जाएगा नाइन एक्स और इक्वल टू में नाइन प्लस ज़ीरो नाइन ही है, तो एक्स आ गया नाइन अपॉन नाइन, ये कट के हो जाएगा वन, तो एक्स की वैल्यू आ रही है वन। अब x की वैल्यू को बेशक आप यहाँ पुट करा दो इसमें y equal to eight x में, तो y equal to eight into one, y आ जाएगा एट। तो अब ये जो x आ रहा है ये हमने क्या माना था, ये माना था हमने टेंथ डिजिट और y माना था वंस डिजिट। तो जो नंबर होगा देयरफॉर जो हमने नंबर फाइंड किया है वो होगा टेंथ डिजिट को पहले लिखेंगे, उसके बाद वंस डिजिट को, उसके बाद एट, तो ये हो गया वन और एट, आंसर हो गया हमारा नंबर है एटी। इसे आप वैसे ही फाइंड करके दिखा सकते हैं जैसे हमने नंबर को शो किया था कि नंबर क्या था टेन एक्स प्लस वाई, तो हम यहाँ वैसे ही फाइंड कर सकते हैं कि टेन इंटू एक्स की वैल्यू वन प्लस में वाई की वैल्यू एट, तो ये भी टेन प्लस एट जो है आंसर एटीन ही हो जाएगा। ठीक है, ऐसे भी शो कर सकते हैं, अदरवाइज डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। Now fourth part given है, Meena went to a bank to withdraw two thousand rupees. She asked the cashier to give her fifty rupees and hundred rupees notes only. Meena got twenty five notes in all. Find how many note of fifty and hundred rupees received. तो हमें लास्ट वाली सिचुएशन से ही find how many notes of fifty rupees और हंड्रेड रुपीज़ she receive. तो number of notes of fifty को एक्स मान लेते हैं, नंबर ऑफ हंड्रेड को वाई मान लेते हैं, यही हमें फाइंड करना है। ठीक है, तो let number of notes of fifty मान लेते हैं एक्स और number of notes of hundred जो है वो मान लेते हैं वाई। तो इन्होंने देखिए यहाँ पे क्या बोला है कि Meena went to bank to withdraw two thousand rupees, total two thousand rupees इसने विड्रॉ किए हैं, जिसमें से कि she ask cashier to give fifty rupees hundred rupees notes हैं। इसका मतलब है फिफ्टी रुपीज़ के कुछ नोट और हंड्रेड रुपीज़ के कुछ नोट, टोटल मिलाकर जो पैसा हो रहा है वो टू थाउजेंड है। तो देखिए फिफ्टी रुपीज़ के जितने भी नोट हैं हमारे पास, जैसे एक्स नोट हैं, उसको अगर हम फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर दें, एक्स को फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर दें, तो वो फिफ्टी रुपीज़ के जितने पैसे बन रहे हैं वो आ जाएंगे फिफ्टी एक्स। सिमिलरली हंड्रेड को अगर हम उसके नंबर ऑफ नोट्स वाई से मल्टीप्लाई कर दें हंड्रेड वाई, तो हंड्रेड रुपीज़ के हमारे पास जितने पैसे वो आ जाएंगे। दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल पैसा जो है मीना ने टू थाउजेंड विड्रॉ किया है, तो ये इक्वल टू हो जाएगा टू थाउजेंड। तो ये बन रही है हमारी फर्स्ट इक्वेशन।
और दूसरी इक्वेशन के लिए इन्होंने कहा है कि मीना को 25 नोट्स इन ऑल, मतलब उसको टोटल 25 नोट्स मिले हैं। तो टोटल 25 है तो हम ये कह सकते हैं कि x और y दोनों मिलाकर टोटल 25 हैं, ठीक है। ये हो गया हमारी सेकंड इक्वेशन। तो ये सेकंड इक्वेशन है और फर्स्ट इक्वेशन को एक काम करते हैं, फर्स्ट इक्वेशन को थोड़ा सिंप्लीफाई करने के लिए 50 से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट इक्वेशन ये है, इस इक्वेशन को हम डिवाइड बाय 50 करा देते हैं, तो ये हो जाएगा x प्लस हंड्रेड को 50 से डिवाइड करेंगे टू वाई इक्वल टू, तो ये आ जाएगा two thousand divide by fifty forty, ठीक। तो ये हो गई फर्स्ट इक्वेशन और नीचे सेकंड इक्वेशन लिखी हुई है। यहाँ पर इनके x के जो कोफिशिएंट है वो सेम है, तो डायरेक्ट एलिमिनेशन लग जाएगा। डायरेक्ट हम इक्वेशन जो सेकंड है उसे सब्ट्रैक्ट करा देते हैं। तो ये माइनस का साइन लगाएंगे x पे, y पे और 25 पे। तो x से x subtract, to Y में से y गया, ये बचा y इक्वल टू फोर्टी में से 25 जाएगा तो y बचा 15। तो y हमने हंड्रेड रुपीज़ के नोट माने थे, तो हंड्रेड रुपीज़ के जो नोट हैं वो हो गए यहाँ पे 15। नाउ ये जो y की वैल्यू है किसी भी इक्वेशन में पुट कर देते हैं, जैसे कि ये सेकंड इक्वेशन में ही पुट कर देते हैं। तो x प्लस y है 15 इक्वल टू 25। अभी 15 उधर जाएगा, x equal to 25 minus 15, 25 में से 15 जाएंगे, ये बचेगा 10। तो x की वैल्यू आ रही है 10। तो आप इसे इक्वेशन लिख सकते हैं ऐसे कि therefore number of notes of 50 rupees हो गए 10 and number of notes of 100 rupees हो गए 50। ये हमारा आंसर। Now fifth part है, लास्ट पार्ट है ये। तो फिफ्थ पार्ट में दिया हुआ है, पहले लास्ट में देख लेते हैं क्या दिया है। Find the fix charge and charge for each extra day. अब देखिए इसमें बोला है lending library has fix charge for first 3 days. तो यहाँ ध्यान देना है फिक्स चार्ज जो है फर्स्ट 3 डेज का है, यहाँ लास्ट में नहीं था ऐसा। And an additional charge for each day thereafter, ठीक है। तो हम इन्हें लेट कर लेते हैं, let fix charge for first 3 days हम मान लेते हैं एक्स, और additional charge for each extra day ये मान लेते हैं वाई, ठीक है। तो अब इन्होंने बोला Sarita paid twenty seven rupees for a book kept for 7 days. एक बुक जो है वो 7 दिन के लिए रखी गई और उसके पैसे 27 पे हुए। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट 3 डेज़ का जो पैसा है वो एक्स है, तो मान लीजिए सरिता ने पहले 3 दिन के लिए तो जो है एक्स रुपीज़ दे दिए। अब टोटल देखिए सरिता ने जो बुक रखी है वो 7 डेज़ रखी है, जिसमें से कि 3 दिन के तो वो एक्स चार्ज दे चुकी है।
उसके बाद तीन दिन के बाद उसने जो बुक रखी है वो चार दिन एक्स्ट्रा रखी है, फोर डेज़। तो अब यहाँ पे आपने लेट किया है कि ईच एक्स्ट्रा डे के लिए चार्ज वाई है, तो अगर फोर एक्स्ट्रा डे होंगे तो फोर इंटू वाई जो है ये हो जाएगा चार्ज फोर एक्स्ट्रा डेज के लिए। और ये टोटल मिला के सरिता ने पे किया है ट्वेंटी सेवन रुपीज़। ये हो गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। सिमिलरली आगे बोल रहे हैं ये, while Susie paid twenty one rupees for book she kept for five days. Susie ने जो है फाइव डेज के लिए बुक रखी और ट्वेंटी वन रुपीज़ पे किए, मतलब एक्स उसने पहले तीन दिन के लिए पे किया होगा, ठीक है, प्लस टोटल उसने पाँच दिन बुक रखी है, तीन दिन के लिए वो एक्स रुपीज़ जो है वो पे कर चुकी है, तो बाकी बचे दो दिन, तो दो दिन के लिए वो एक्स्ट्रा चार्ज कितना पे करेगी, टू इंटू वाई। टोटल पैसा उसने पे किया है ट्वेंटी वन रुपीज़, तो ये हो गई हमारी सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। अब इनको सॉल्व करते हैं। ये डायरेक्ट जो है एक्स सब कट सकता है, तो इसलिए जो है डायरेक्ट फर्स्ट इक्वेशन में सेकंड इक्वेशन सब्ट्रैक्ट करते हैं, माइनस का साइन चेंज करते हैं, माइनस माइनस और ये माइनस, एक्स कट गया, फोर वाई में से टू वाई जाएगा, ये बचेगा two y equal to twenty seven में से ट्वेंटी वन गया, ये बचा six, y equal to six upon two, y आ गया थ्री। अब y की ये वैल्यू जो है हम किसी भी इक्वेशन में, जैसे कि सेकंड इक्वेशन में पुट कर देते हैं, तो ये हो जाएगा x plus two into y है three equal to twenty one, तो x plus three to जा six equal to twenty one, six उधर सब्ट्रैक्शन में भेजेंगे, x equal to twenty one minus six, twenty one में से सिक्स जाएंगे, x की वैल्यू आ जाएगी फिफ्टीन, तो ये आ रहा है x fifteen, मतलब charge for first three days जो है फिक्स जो चार्ज है वो फिफ्टीन रुपीज़ है, और charge for each extra day जो है वो थ्री रुपीज़ है, ठीक है। तो ये हो गया हमारी एक्सरसाइज और साथ में चैप्टर भी ख़त्म। Thank you so much for watching.